हाथी और बकरी की कहानी एक जंगल में एक हाथी और एक बकरी रहते थे दोनों बहुत पक्के दोस्त थे दोनों साथ में मिलकर हर दिन खाने की तलाश करते और साथ में ही खाते थे एक दिन दोनों खाने की तलाश में अपने जंगल से बहुत दूर निकल गए वहाँ उन्हें एक तालाब दिखाए दिया उसी तालाब के किनारे एक बेर का पेर था बेर का पेर देखकर हाथी और बकरी बहुत खुश हुए वह दोनों बेर के पेर के पास गए फिर हाथी ने अपनी सून से बेर के पेर को जोर से हिलाया और जमीन पर धेर सारे पके हुए बेर गिरने लगे बक्री जल्दी जल्दी गिरे हुए बेर उनको इक्ठा करने लगी संयोगवश उसी बेर के पेर पर एक चिडिया का गोंसला भी था जिसमें चिडिया का एक बच्चा सो रहा था और चिडिया दाने की खोज में कहीं गई हुई थी बेर का पेड जोर से हिलाने के कारण चिडिया का बच्चा गोसले से बाहर तालाब में गिर पड़ा और डूबने लगा चिडिया के बच्चे को डूबता हुआ देखकर उसे बचाने के लिए बक्री तालाब में कूद गई लेकिन बक्री को तैरना नहीं आता था इस वजह से वह भी तालाब में डूबने लगी बक्री को डूबता हुआ देखकर हाथी भी तालाब में कूद गया और उसने चिडिया के बच्चे और बक्री दोनों को डूबने से बचा लिया इतने में चिडिया भी वहाँ पर आ गई थी और वह अपने बच्चे को सही सलामत देखकर बहुत खुश हुई उसने हाथी और बक्री को इसी तालाब और बेर के पेड़ के पास रहने के लिए कहा तब से हाथी और बक्री भी चिडिया के साथ उस बेर के पेड़ के नीचे रहने लगे कुछ ही दिनों में चिडिया का बच्चा बढ़ा हो गया चिडिया अपने बच्चे के साथ जंगल में घूम कर आती थी और हाथी और बक्री को जंगल में किस पेड़ पर फल लगे हैं इसकी जानकारी देती थी इस तरह हाथी, बक्री और चिडिया मजे में रहते और खाते पीते थे कहानी से सीख, हमें किसी का बुरा नहीं करना चाहिए अगर हमारी गलती से किसी को परेशानी होती है तो उस गलती को सुधारना चाहिए और मन मुटाव दूर करते हुए एक दूसरे की मदद करनी चाहिए दोस्तों आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना और ऐसी ही कहानी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले